लेखक James Allen अपनी पुस्तक As a Man Thinketh के अध्याय चार में थॉट एंड पर्पस अर्थात विचार का हमारे उद्देश्य पर क्या प्रभाव पड़ता है, इस बात को एक्सप्लेन करते हैं। लेखक यह बताते हैं कि जब तक विचार को उद्देश्य के साथ न जोड़ा जाए, तब तक कोई भी बुद्धिमत्तापूर्ण उपलब्धि हासिल नहीं हो सकती है। लक्ष्यहीनता एक दुर्गुण है, यह तबाह होने का अचूक उपाय है। जिन लोगों के जीवन का कोई केंद्रीय उद्देश्य नहीं होता, वे छोटी छोटी चिंताओं, डरों, कष्टों और दयनीय विचारों के आसानी से शिकार हो जाते हैं, जो सभी कमजोरी का सूचक है। यह संसार सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का संसार है, इसलिए आपको शक्तिशाली बनना होगा और सही उद्देश्य का एक लाभ यह भी है कि यह आपको शक्तिशाली बना देगा। लेखक यह बताते हैं कि लक्ष्य को कैसे निर्धारित करें और इसे हासिल करने का क्या तरीका है। लेखक कहते हैं कि इंसान को अपने दिल में सही उद्देश्य या लक्ष्य रखना चाहिए और उसे हासिल करने में जुट जाना चाहिए। उसे अपने लक्ष्य को अपने सभी विचारों का केंद्र बिंदु बना लेना चाहिए। यह लक्ष्य आध्यात्मिक भी हो सकता है और सांसारिक भी, जो उस वक्त उसके स्वभाव या प्रकृति पर निर्भर करता है। लेकिन लक्ष्य चाहे जो हो, उसे अपने तय लक्ष्य पर अपनी समूची विचार शक्तियों को निरंतर केंद्रित करना चाहिए। उसे इस लक्ष्य को हासिल करने को अपना सर्वोच्च कर्तव्य मानना चाहिए। उसे इस लक्ष्य तक पहुँचने के प्रति पूरी तरह समर्पित होना चाहिए। उसे अपने विचारों को अल्पकालिक सनक इच्छाओं और कल्पनाओं में भटकने की अनुमति नहीं देनी चाहिए। यह आत्मनियंत्रण और सच्ची वैचारिक एकाग्रता का राजमार्ग है। भले ही वह अपने लक्ष्य तक पहुँचने में बार बार नाकाम हो जाए और वो तब तक होता रहेगा जब तक कि वह अपनी कमजोरी पर विजय ना प्राप्त कर लेगा, लेकिन इससे उसे जो चारित्रिक शक्ति हासिल होगी वह उसकी सच्ची सफलता का पैमाना होगा और यह भावी शक्ति और विजय का नया शुरुआती बिंदु बन जाएगी। लेखक कहते हैं कि अपने कर्तव्य के शत प्रतिशत त्रुटि रहित पालन पर विचार केंद्रित करना चाहिए, चाहे वे काम कितने ही महत्वहीन क्यों न दिख रहे हों। सिर्फ इसी तरह से विचार को एकत्रित और केंद्रित किया जा सकता है और सिर्फ इसी तरह से संकल्प और ऊर्जा विकसित की जा सकती है। और एक बार जब आपको इसकी आदत पड़ जाती है तो इसकी बदौलत आप संसार में सब कुछ हासिल कर सकते हैं। एकाग्रता से आप अपनी हर मनचाही चीज़ हासिल कर सकते हैं, एक समय में एक एक करके। लेखक कहते हैं कि इस सच्चाई पर यकीन जो भी व्यक्ति करता है कि शक्ति सिर्फ कोशिश और अभ्यास से ही हासिल की जा सकती है, तो वह फ़ौरन इस पर मेहनत करने लगता है। वह कोशिश के बाद कोशिश करता जाता है और उसकी कोशिशों के बदौलत उसकी धैर्य और शक्ति धीरे धीरे बढ़ने लगती है। वह हर पल विकास करने लगता है और अंततः दैवी शक्ति हासिल कर लेता है।
लेखक कहते हैं कि कमज़ोर विचारों वाला व्यक्ति भी सही विचारों का व्यायाम करके खुद को मजबूत बना सकता है। लक्ष्यहीनता और कमजोरी को दूर भगा दें, उद्देश्यपूर्ण ढंग से सोचना शुरू करें। अपना उद्देश्य तय करने के बाद मनुष्य को अपने दिमाग में इसे हासिल करने का सीधा मार्ग तय कर लेना चाहिए और उसके बाद उसे दाएं बाएं नहीं देखना चाहिए। अगर आपने पूर्व दिशा में जाने का लक्ष्य बना लिया है तो सिर्फ पूर्व दिशा में ही आगे तक देखें, इधर उधर ना देखें। घोड़े की आंखों पर अगल बगल में पट्टी बांध दी जाती है ताकि वह इधर उधर की चीज़ों को देखकर विचलित ना हो, बल्कि अपने सामने की दिशा में चलने पर ध्यान केंद्रित करे। लक्ष्य केंद्रित इंसान को भी अपने लक्ष्य की दिशा में प्रगति करते समय ऐसा ही करना चाहिए। लेखक आगे शंका एवं डर को सफलता का सबसे बड़ा दुश्मन बताते हैं। लेखक कहते हैं कि शंकाओं और डरों को दूर कर दीजिए। ये विघटनकारी तत्व हैं जो कोशिश की सीधी लीक को छोड़ देते हैं और इसे टेढ़ी मेढ़ी, अप्रभावी और बेकार बना देते हैं। शंका और डर के विचारों से कभी कोई जीत हासिल नहीं की जा सकती है। ये हमेशा असफलता की ओर ले जाते हैं। शंका और डर रहने से उद्देश्य, ऊर्जा, काम करने की शक्ति और सभी शक्तिशाली विचार थम जाते हैं। अगर आपके मन में शंका है तो इसका मतलब है कि आपको खुद पर या ईश्वर पर विश्वास नहीं है। आत्मविश्वास की इसी कमी की वजह से आप ज़्यादातर समय दुविधा में रहेंगे और यही सोचते रहेंगे कि आप उस काम को कर पाएंगे या नहीं। अगर आप डर रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप उस काम को आधे अधूरे दिल से करेंगे और आधी अधूरी शक्ति से भी करेंगे, क्योंकि आपको यह डर लगता है कि कहीं आप गलत ना हो जाएं। शंका और डर एकाग्रता के शत्रु हैं, वे आत्मविश्वास के भी शत्रु हैं। जब तक ये शत्रु आपके दिमाग में डेरा डाले रहेंगे तब तक आप अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए पूरी ताकत और एकाग्रता से प्रयास नहीं कर पाएंगे। इसलिए इन्हें अपने दिमाग से बाहर निकाल दें और आत्मविश्वास को दिमाग में बैठा लें। लेखक कहते हैं कि काम करने की इच्छा शक्ति इस ज्ञान से उत्पन्न होती है कि हम उसे कर सकते हैं। शंका और डर ज्ञान के महाशत्रु हैं। जो भी इन महाशत्रुओं को अपने दिमाग में जगह देता है, उन्हें खत्म नहीं करता है, वह अपनी राह में हर कदम पर खुद अवरोध खड़े करता है। जो शंका और डर को जीत लेता है वह असफलता को भी जीत लेता है। इसलिए अगर आप अपने विचारों की शक्ति का पूरा लाभ लेना चाहते हैं तो इन्हें किसी एक लक्ष्य पर केंद्रित कर दीजिए। तो अध्याय चार में लेखक हमें थॉट एंड पर्पस अर्थात विचारों का हमारे उद्देश्य और लक्ष्य पर क्या असर पड़ता है, हम कैसे अपने लक्ष्य को निर्धारित करें और विचारों की शक्ति का प्रयोग करके उसे हासिल करें, यह बताते हैं। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो।